हाँ जी, तो मित्रों इस बार इलेक्शंस की वजह से कहीं ना कहीं CA Final Audit में मिल रहे हैं सर आपको तीन दिन। अब ये थ्री डेज का कैसे आपने यूटिलाइजेशन करना है, कैसे आपने अपना बेस्ट ऑफ द एफर्ट्स करने हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि how you need to structure your three days, because ऐसा किसी ने सही कहा है, कम टाइम मिलता है तो फोकस रहता है और तीन दिन मिलते हैं तो सर कहीं ना कहीं फोकस बढ़ सकता है। तो मैं आपको एक एक टाइम, एक एक टाइम एकदम डिटेल में बता के चलूंगा कि किस तरह से आपने चीजों को प्लान करना है, so that you are watchful कहां आपका टाइम जा रहा है, यू आर वॉचफुल कहां आपका टाइम जा रहा है, और आप audit में एकदम बढ़िया प्रिपरेशन करके अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर सके। So without much ado let's begin with the video CA final audit three days planner. मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, do make sure आप वीडियो को लाइक कर दें अपनी पॉजिटिविटी से, ताकि ये बाकी CA final स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। सबसे पहले सर बात करते हैं डे वन की, ठीक है सर। डे वन पे हमको क्या करना है, डे वन पे आपने सात बजे से लेके ग्यारह बजे, सात बजे से लेके ग्यारह बजे, सर शाम वाला टाइम कहाँ गया? अरे शाम वाला टाइम आप डीटी पढ़ लेना, शाम वाला टाइम आप यस पीपल डीटी पढ़ लेना, यानी जब आप एएफएम का पेपर देके आओगे उस शाम आप डीटी पढ़ सकते हो। नेक्स्ट डे से you can begin with auditing. तो सात बजे से ग्यारह बजे तक आप प्रोफेशनल एथिक्स करेंगे। इसकी वेटेज आप एग्जाम में मान सकते हो अराउंड एटीन टू ट्वेंटी मार्क्स रहेगी, which can be seen in the MTPs plus also the weightage which is shared by ICAI. Professional ethics में भी मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी सर, सबसे पहले आपने इनिशियल प्रोविजंस को कवर करना है। मेक श्योर ये जो इनिशियल प्रोविजंस है आप अराउंड 45 टू 50 मिनट्स, 45 टू 50 मिनट्स में निपटा दें, ठीक है सर। उसके बाद आप जाओगे स्केड्यूल्स के पास, यानी जो आपके क्लॉजेज हैं। इसमें भी मैं आपको एक बात बता देता हूं, आपको फर्स्ट स्केड्यूल करने में थोड़ा टाइम ज्यादा लगेगा। फर्स्ट स्केड्यूल में भी मैं बता देता हूं पार्ट नंबर वन, इसको करने में टाइम ज्यादा लगेगा, तो घबरा मत जाना कि अरे ये तो पार्ट वन ही इतना टाइम ले रहा है, नॉर्मली लेगा। आपका फोकस यही होना चाहिए कि जो क्लॉजेज है उनको आप रिकॉल करो, उसके नीचे जो बातें दे रखी है उनको आप अच्छे से रिवाइज करके चलो, यानी क्लॉजेस को याद रखना है और उसके नीचे की बातों को अच्छे से समझ के रीड करके जाना है, सो that अगर क्वेश्चन आता है आप उसको इंटरप्रेट करके फुल में से फुल स्कोर कर सकते हो, ठीक है सर। उसके बाद जब आप सेकंड स्केड्यूल पे जाओगे, होपफुली उसमें काफी कम टाइम लगता है, एंड लास्ट में जो आपका टॉपिक आता है काउंसिल गाइडलाइंस, उसमें भी कम टाइम लगेगा। तो आप मान सकते हो फर्स्ट स्केड्यूल पार्ट वन को कवर करने में आपको लगभग 1.5 आवर्स लग जाएंगे, ठीक है सर। सेकंड स्केड्यूल को कवर करने में अराउंड 45 मिनट्स लग सकते हैं, एंड जो आपकी काउंसिल गाइडलाइंस है उसको कवर करने में भी 40 टू 45 मिनट्स लग सकते हैं। तो अगर आप इन सबको टोटल करो तो सर कितना बन जाता है, 45 मिनट्स प्लस 45 मिनट्स प्लस 45 मिनट्स, ये आपका लगभग 90 प्लस 45 135 मिनट्स तो ये हो गए। 135 मिनट्स प्लस 90 मिनट्स 225 मिनट्स। अगर मैं <laughs> 225 को डिवाइड करता हूं सर 60 से, तो ये कितने आवर्स हो जाते हैं सर? ये हो जाते हैं आपके लगभग चार घंटे। ये लगभग आपके चार घंटे के करीब ही बचता है और उतना ही टाइम मैंने आपको दिया है।
उतना ही टाइम मैंने आपको दिया, तो बस आपने ध्यान रखना है इनिशियल चीजों को करने में 45 टू 50 मिनट्स लगेंगे, तो कंफर्टेबली कूलली कामली आप इनको अच्छे से कंप्लीट कर लेना, ठीक है सर। इसके बाद सर जो स्केड्यूल्स वाला पार्ट है, फर्स्ट स्केड्यूल को कवर करने में अराउंड 1.5 आवर्स जाएगा, कोई बात नहीं, लगा देना। सेकंड स्केड्यूल में लगभग 45 टू 50 मिनट्स लगेंगे, लगा देना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लास्ट में काउंसिल गाइडलाइंस भी आपके 40-45 मिनट्स में हो जाएंगे। बेस्ट पार्ट यह है कि आपकी जब मॉर्निंग की प्रोफेशनल एथिक्स से एकदम स्टार्टिंग बढ़िया हो जाएगी, आपको कोई टेंशन की बात ही नहीं है। सर इसमें क्वेश्चंस कौन से करने हैं, क्वेश्चंस आप वही करेंगे जो आपने पहले रिवीजन में मार्क कर रखे हैं। अगर आपने क्वेश्चंस मार्क नहीं कर रखे तो आप जाएगा Telegram चैनल, सर उसका Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पे मैंने मस्ट डू टॉपिक्स और क्वेश्चन बैंक से कौन से क्वेश्चन करने प्रोफेशनल एथिक्स को लेके कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चंस मार्क कराए हैं, उनको प्लीज आप जरूर करके जाना। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर, वो फाइल आपको Telegram चैनल पे मिल जाएगी मस्ट डू टॉपिक्स के नाम से। समझ गए सर। अब आप 11 से 12 बजे का ब्रेक लेंगे, इस ब्रेक में आप नहाना धोना जो भी करना, ठीक है, एंड ब्रेकफास्ट कर लेना। मेक श्योर आप ब्रेकफास्ट लाइट से लाइट करें, have as much fruits as possible, हल्के से हल्का ब्रेकफास्ट करना, क्योंकि, क्योंकि अगर हैवी खाना खा लिया, गर्मी का टाइम है तो बैंड बज जाएगी, ठीक है। तो मेक श्योर आप लाइट से लाइट ब्रेकफास्ट करके चल रहे हैं। फिर सर 12 से 1:30 बजे के बीच में क्या करना है, 12 टू 1:30 P M you will be doing your S Q C one S A two twenty. इसकी वेटेज आप मान के चलो एग्जाम्स में 5 मार्क्स रहेगी। इसको लेके even I have shared a revision video, अगर आप वो रिवीजन वीडियो के साथ साथ भी रिवाइज करते चलते हैं, यानी आपने रिवीजन वीडियो देखी, कॉन्सेप्ट्स को रिकॉल किया, वीडियो को पॉज करके रिकॉल कर लिया, सच्ची सच्ची बता रहा हूं लगभग आपका 60 मिनट्स में 60 मिनट्स में पूरा का पूरा S Q C one S A two twenty recall हो जाएगा। सर आपने तो 1.5 आवर्स दिए, बाकी आधा घंटा, बाकी आधा घंटा आप क्वेश्चंस करके चल सकते हो, मजा आ जाएगा, ठीक है सर। इसके अलावा सर क्या करना है, 1:30 टू 2:30 will be your lunch break. इसके अंदर आपका जो भी लंच वगैरह रहता है वो करोगे। उसके बाद बैठ मत जाना सीधा पढ़ने, थोड़ा वॉक वॉक पे चले जाना, so that you are again back in your zone of studying, ठीक है सर। अब कई बच्चे सोच रहे होंगे सर लास्ट डे पे भी क्या रिवीजन वीडियो देखनी है? देखो हमेशा revision video should be your second choice. जितना हो सके सेल्फ रिवाइज करके चलो, बिकॉज आपका अगर माइंड ट्रेंड होगा तो आप एग्जाम में ऑटोमेटिकली अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। इसके अलावा 2:30 टू 6:30 सर क्या करना है, एस ए 200 की सीरीज, इसमें भी कुछ ऐसे हैं जिन पे आपने अटरली फोकस करके चलना है। ऐसे 240, 250, 260, 265, 299, जो आपके ये तीन एसेज हैं ये आईसीएआई इंटर लेवल पे काफी डिटेल में कवर करता है, तो इनका आप बस ओवरव्यू ले जाना, इनका आप सिर्फ क्वेश्चन बैंक भी अगर अच्छे से कर लोगे, I think that is more than enough. क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर समझ गए। फिर सर आप इवनिंग का ब्रेक ले लोगे 6:30 टू 7, शाम को प्लीज टहलने चले जाना, वॉक पे चले जाना, तो वो जो आपका माइंड थक जाता है पढ़ पढ़ के, उसको एक रिलैक्सेशन मिल जाएगी, रिफ्रेशमेंट मिल जाएगी। Then sir 7 to 9 P M क्या करना है, एस ए 500 की सीरीज। एस ए 500 की सीरीज में भी आपके चार एसेज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एस ए 500, 501, पिछली बार नवंबर में आ चुका है, ठीक है। तो मेरी ये रिक्वेस्ट रहेगी कि जब ये सारे स्टैंडर्ड्स कर रहे हो तो 501 लास्ट में करना, ठीक है सर। फिर आप 505 करना, फिर आप 510 करेंगे, देन 520 एंड 500 के साथ साथ ही 620 कर लेना, बिकॉज दोनों एक जैसे ही हैं, दोनों एक जैसे ही हैं, दोनों ही मैनेजमेंट एक्सपर्ट और ऑडिटर एक्सपर्ट की बात करते हैं, तो काफी चीजें ओवरलैप होती है, आपका इजीली दोनों चीजें साथ में हो जाएंगी, ठीक है सर। जब आप ये चीज कवर कर लोगे, 2 घंटे मुझे लगता है मोर देन इनफ है, इजीली सारी चीजें कवर हो जाएंगी, ठीक है सर। फिर हम जाएंगे डिनर पे ऑफ हाफ एन आवर। डिनर के बाद क्या करना है, डिनर के बाद आपको 2 घंटे मिलेंगे फॉर कवरिंग 4 स्टैंडर्ड्स। सर ये तो बहुत ही अच्छा हो गया, यानी आप चारों स्टैंडर्ड्स को ही 30-30 मिनट्स, चारों ही स्टैंडर्ड्स को 30-30 मिनट्स दे सकते हो। देखो 580 तो 30 लेगा भी नहीं, 580 तो 30 लेगा भी नहीं, हो सकता है 580 आप 15 मिनट्स में ही कर लो, तो हो सकता है 570 पे अगर 45 मिनट्स भी लगाने पड़े लगा देना। तो इस तरह से आपने मैनेज करके चलना है और रात को फिर कोई टेंशन नहीं है, सो जाना। रात को कोई टेंशन नहीं है, सो जाना। जितनी मीठी नींद लोगे उतना इफेक्टिवली नेक्स्ट डे की आपकी स्टडीज होंगी। सो नेक्स्ट डे आपने स्लीप करनी है 11:30 टू 6:30, 7 आवर्स की स्लीप दे रहा हूं, मजा आ जाएगा तुमको, एकदम ब्यूटी स्लीप मिल जाएगी। सुबह उठोगे तो एकदम क्यूट क्यूट लगोगे, ओहो हो सर मजा आ जाएगा। Now comes your day number 2, good morning. हाँ ये प्लानर आपके साथ रहेगा तो आपको फील आती रहेगी, वाह मुझे गुड मॉर्निंग भी बोल दिया। अब सर सुबह 7:30 से 9:30 बजे तक क्या करना है, 2 hours I am giving you for SA 700 series, very easy series, very straightforward series, पक्का पक्का इसमें से क्वेश्चन आना ही आना है, तो इसको आप अच्छे से कवर करके चलेंगे, ठीक है sir. Then comes your 9:30 to 10 का स्लॉट। सर इसमें क्या करना है, इसमें मैं आपको हाफ एन आवर दे रहा हूं फॉर कवरिंग एनबीएफसी audit. देखो एनबीएफसी audit में आपका जो मेन फोकस है, अगर आप क्वेश्चन बैंक भी अच्छे से कर लेते हो, I think that is more than enough. पहले एक बार नोट्स को कवर कर लो 15 टू 20 मिनट्स लगा के, फटाफट एक बार सारे टॉपिक्स को गो थ्रू कर लेना। Then move to the question bank and जितने भी क्वेश्चंस आपने सेलेक्ट कर रखे हैं उनको एक बार अच्छे से करके चलना। 10 टू 11 इज योर ब्रेक, वही वाला नहाने धोने वाला, ब्रेकफास्ट करने वाला, उसको अच्छे से कर लेना 1 घंटा लगा के। सर हमको ना ब्रेक आधे घंटे का भी चलेगा, तो अगर आपको ब्रेक आधे घंटे का चलेगा तो यहाँ पे आप वो आधा घंटा लगा के एनबीएफसी को और अच्छे से भी कर सकते हो। So this is up to you. So this planner is a flexible planner, जैसा आपको ठीक लगे आप उस हिसाब से कर लो, बट मेक श्योर एक दिन के जो टारगेट्स है वो पूरे targets at the end of the day आपके पूरे हो रहे हैं, ठीक है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर समझ आती है। फिर मैं आपको 2 घंटे दे रहा हूं सर, 2 घंटे किन चीज के लिए, 2 प्यारे टॉपिक्स के लिए, एक आपका ग्रुप audit, एक आपका एस ए 600, ठीक है। दोनों ही टॉपिक्स बड़े प्यारे प्यारे इंटरलिंक टॉपिक्स हैं, दोनों को आप आराम से करोगे तो 2 घंटे में हो जाएंगे। हो सकता है कई बच्चे इसको 1 घंटे में भी कर लें। तो सर हम क्या करें, फिर आप अपना बैंक audit उठा के थोड़ा बहुत कंप्लीट कर लेना, फिर आप अपना बैंक audit उठा के थोड़ा बहुत कंप्लीट कर लेना। तो यानी अगर आपसे चीजें थोड़ी फास्ट फास्ट हो रही है, मैंने ये प्लानर बहुत लीनियंट बनाया है, बहुत प्रेम भाव से बनाया, आपको बहुत सारा टाइम बांटा है। तो कई बच्चों की अगर रिवीजन बहुत अच्छी चल रही है, उनको लग रहा है हमको तो सर फटाफट सारी चीजें रिकॉल हो जाती है, तो आप जो बाद में चीजें रखी है उनको भी पहले साथ-साथ करके चल सकते हो। अगेन 1 घंटे का लंच ब्रेक है। Why lunch break of 1 hour? Because half an hour you have your food, half an hour you do your walking, कई बार बैठ जाते हैं, खाना खा के थोड़ा थकावट हो जाती है, सर खाना खा के थक जाते हैं, हाँ कई बार नींद आती है ना, हाँ, तो वो 10-15 मिनट बस अपने साथ आंखें बंद करके बैठना, and then you can begin with your study of bank audit. Bank audit के लिए सबसे बेस्ट टाइम है 2 से 5 बजे के बीच में पढ़ो, 3 घंटे आपके, 3 घंटे आपके, जितना बैंक audit पढ़ना है उतना पढ़ो, पीसफुली, कूलली, कामली, आराम से बैंक audit करना। प्लस क्वेश्चन बैंक में से भी जो भी आपने क्वेश्चंस मार्क कर रखे उनको जरूर कर लेना, नहीं मार्क कर रखे तो मैंने लिस्ट आपको दे दी है, उन क्वेश्चंस को जरूर जरूर करके जाना है। जैसे मैं बोलता हूँ ना जरूर जरूर करके जाना है, फील आती है वो जो शादी कार्ड पे लिखा होता है ना, भैया और भाभी की शादी में जरूर जरूर आना, हाँ, तो इन क्वेश्चंस को <laughs> जरूर जरूर करके जाना। Then sir 5 to 6:30 P M, कितने गंदे जोक मार रहे हो सर, एक तो audit का पेपर है, तो जोक कितने गंदे, सॉरी यार, I hope it's all fine. या sir it's fine. 5 to 6:30 P M, one and half hours, 3 standards जो तीनों ही इंटर रिलेटेड है। सबसे पहले एस ए 320 में मटीरियलिटी निकालेंगे, उन मटीरियलिटी के बेसिस पे सैंपल निकालेंगे, सैंपल में गलती मिलेगी तो उसको इवेल्युएट करेंगे। इन तीनों को अच्छे से करके जाना। आरटीपी मई 24 में क्वेश्चन आया था सर 320 और 450 का, तो very very important from exam point of view. Then comes your evening break, again 6:30 to 7, half an hour है, एंजॉय करो, मजा आएगा। Then sir 7 to 8:30 क्या करेंगे, ऐसे 800 की सीरीज और एस आर एस, चांसेस है दोनों में से एक क्वेश्चन आएगा ही, दोनों में से एक क्वेश्चन आएगा ही, तो ये 5 नंबर भी बटोर लेना, ठीक है सर। फिर एक छोटा सा चैप्टर है जो बेचारा निग्लेक्टेड रह जाता है, audit प्लानिंग, इसके लिए मैंने आपको हाफ एन आवर दिया है, उससे ज्यादा जरूरत भी नहीं है, इजीली आपका audit planning half an hour में रिवाइज हो जाएगा। Then comes your dinner of half an hour. उसके बाद सर क्या करना है, 4023 ऐसे ही 3402 दोनों इंटरलिंक्ड है, easily you can complete in 1 hour के अराउंड। तो 9:30 to 10:30 I am giving you time, most probably 40-45 minutes में आपका ये हो जाएगा। और 3402 में तो कुछ है ही नहीं, इजीली कहीं, कहीं ना कहीं 15 से 20 मिनट में आप इसको कंप्लीट कर लोगे। Then sir 10:30 to 11:30 क्या करें, दो छोटे छोटे स्टैंडर्ड्स हैं, half an hour half an hour लगा के इजीली आप इनको कंप्लीट कर सकते हो। 10:30 टू 11 ऐसे ही 3400, 11:30, अ, 11 टू 11:30 3420। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, चैलेंज कहाँ आता है सर। चैलेंज ये आता है जब हम एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे मूव करते हैं, एक टॉपिक से दूसरे टॉपिक पे मूव करते हैं और ब्रेक नहीं ले पाते। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, सपोज मैंने यहां से 10:30 टू 10:30 के बीच में ना ब्रेक नहीं दिया है, तो अगर आप चाहो तो 5 मिनट की चैन की सांस ले सकते हो। कई बार ऐसा होता है माइंड थोड़ा सा हैवी हो जाता है, अरे यार अभी तो एक टॉपिक कवर किया, दूसरे टॉपिक की बारी आ गई। सो वहां आप अपने लिए वो 5-10 मिनट का ब्रेक ले लोगे, कोई दिक्कत की बात नहीं, बट उसमें फोन मत चलाना। आप वो ब्रेक अपने माइंड के लिए ले रहे हो, अपने तन मन धन की शक्ति के लिए ले रहे हो, ठीक है। तो उसके बाद आपने प्रॉपरली इस स्टैंडर्ड पे लगना है। एंड ट्रस्ट मी, एक बार जैसे फ्लो बन जाएगा ना, आपको बड़ा मजा आने लगेगा, ठीक है सर। अच्छा ऐसा भी हो सकता है सर हमको कोई टॉपिक याद ना आए। देखो मैं बताता हूँ, अगर कोई टॉपिक याद नहीं आ रहा ना तो हो सकता है चांसेस are आपने उसका रट्टा लगाया है, यानी आपने उसको समझ नहीं रखा, उसका रट्टा लगाया है। तो अगर ऐसा केस था कि आपने उसका बहुत ज्यादा रट्टा लगा रखा था तो फिर चांसेस है याद नहीं आएगा। तो घबराना मत कि याद क्यों नहीं आ रहा, एक बार फटाफट उसको गो थ्रू करो, फटाफट उसकी टेक्निक को रिकॉल करो कैसे याद किया था, फिर आप क्या करना, फिर उसको वापस रिकॉल करना, याद आ जाएगा। एंड क्योंकि ये सारी चीजें आप लास्ट 2-3 डेज में देख रहे हो before the exam, chances are very high, chances are very high कि आपको ये एग्जाम में रिकॉल हो जाएंगी। तो वो आपने इनर फेथ रखना है कि हाँ अभी अगर मुझे चीजें याद आ रही हैं तो एग्जाम में भी याद आ जाएंगी। अगर आप अपने अंदर वो will power रखोगे कि यह हो जाएगा तो ट्रस्ट मी हो जाएगा। एक बात बोलूं, सर वास्तु से तथास्तु, जैसा हम सोचते हैं ना वैसे ही होता है। तो अगर आप अच्छा अच्छा सोचोगे तो आपके साथ एग्जाम में भी अच्छा अच्छा होगा। ये एक चीट कोड है जो आपको ध्यान रख के चलना है। अगेन आपको सर 7 घंटे की नींद मिल जाएगी। I am so jealous of all of you, ठीक है। हर बार तुमको 7-7 घंटे की नींद मिल रही है। मुझे अभी भी याद है audit के एग्जाम से पहले भाई साहब 5 से 6 घंटे से ज्यादा नींद हो ही नहीं पाई थी, बिकॉज 1.5 डेज में सारी चीजें कवर करनी थी। You people are very lucky. हाँ, अब आ जाओ डे 3 पे। हाँ सर हमको पता है हम कितने लकी, इधर आओ। इसके बाद sir good morning again, what so good about this morning sir. अब हमें स्टार्ट करना है 7 बजे से 8 बजे इमर्जिंग एरियाज। ये जितने भी टॉपिक्स मैंने आपको लिस्ट करके दिए भाई साहब, ये प्रायोरिटी वाइज है, यानी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीजें वो हम पहले करेंगे, जो लीस्ट इंपॉर्टेंट है वो बाद में करेंगे। अरे सर जो फिर पहले किया वो तो भूल जाएंगे। अरे भाई वीडियो तो खत्म होने दो, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, सीक्रेट आने वाला है। ये कहते हैं 7 से 8 बजे आपने इमर्जिंग एरियाज करना है। 1 घंटा मुझे लगता है मोर देन इनफ है। सारे प्रिंसिपल्स याद रखने होते हैं, किस किस प्रिंसिपल में क्या क्या दे रखा है, और जो बाकी छोटी मोटी बातें 6 से 7 पेज का चैप्टर है अच्छे से करके जाना, ठीक है सर। फिर 8:15 टू 9:45, 1 आवर 30 मिनट्स। 1 आवर 30 मिनट्स में से मुझे जितना लगता है लगभग आपका 45 मिनट्स में चैप्टर 4 आर ए आई सी हो जाएगा। बाकी जो 45 मिनट्स बचते हैं उनको आप 315 और 330 में बांट सकते हो। 315 और 330 में भी मुझे लगता है जो 330 है वो थोड़ा इंपॉर्टेंट बन जाता है। 315 में जो इसका क्वेश्चन बैंक है उस पर फोकस करके चलना, मुझे लगता है that is more than enough. Then sir 11 to 2 P M very very important time slot, जहां पे आप कवर करेंगे क्या, due diligence, investigation, forensic accounting. Sir इसकी प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए? पहली priority due diligence, second priority forensic accounting and third priority should be investigation. Again मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, जितना खुले दिमाग से पढ़ोगे, जितना खुले दिमाग से चीजों को गो थ्रू करते रहोगे, उतनी कंफर्टेबली आपकी ये रिवीजन हो जाएगी। 3 घंटे आपको मिल रहे हैं, 11 से 12, 12 से 1, 1 से 2। Make sure you, you are utilising this time properly, ठीक है सर। इसके बाद बहुत आसान आसान टॉपिक्स आ जाते हैं। 2:30 टू 3 पी एम लगभग आपके पास हाफ एन आवर है, जिसमें आपको कारो 2020 कवर करना है, जिसको मुझे लगता है कवर करने में आपको 15-20 मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे, बिकॉज सारे क्लॉजेज आपको ऑलरेडी आते हैं। कंपनी audit में जो सिलेक्टेड पोर्शन है दैट इज द सेम जो आपने इंटर लॉ में भी पढ़ रखा है, इंटर audit में भी पढ़ रखा है, फाइनल में भी एक बार गो थ्रू करके जाना। देन सर 1 घंटा आपको मिल रहा है 30 मिनट्स 2400 एस आर ई के लिए एंड 30 मिनट्स 241010 के लिए, and I think that's more than enough. आपने एक बार अगर इस एस आर ई को कर रखा है then definitely you should do it. Sir अगर हमने नहीं कर रखा तो मेरी अभी भी आपसे ये रिक्वेस्ट रहेगी, जो मैंने मस्ट डू टॉपिक्स वाली वीडियो डाल रखी है उसमें से make sure at least you are covering 85% of the topic. 85% marks के टॉपिक्स को आपने अच्छे से कवर करके चलना चाहिए। Then sir 4 to 5 P M I have kept for S A 540। बहुत बार आईसीएआई पिछले 2-3 अटेम्प्ट में पूछे जा रहे हैं, तो इसके 2 आंसर निकल सकते हैं। इतना पूछ लिया कि इस बार नहीं आएगा, या फिर पूछे जा रहे हैं मतलब अलग ही प्यार हो गया तो इस बार भी आएगा। तो मैं कहता हूं अपने को रिस्क नहीं लेने का, 6 महीने की बात है, अपने को रिस्क नहीं लेने का। 1 घंटा लगाओ, 540 भी तमीज से करके जाओ। तो जहां जहां मैंने आपको मेमोरी टेक्निक से चीजें याद करा रखी है उनको प्रॉपरली गो थ्रू कर लेना, बाकी चीजों को बस समझ के चलना। I think that is more than enough.
अब sir 5 to 8 PM 3 घंटे दिए डिजिटल ऑडिटिंग के लिए, मुझे नहीं लगा था कि इसके लिए इतना टाइम मिलेगा। तो 5 to 8 PM you are getting for digital auditing. Again जो क्लास स्टूडेंट्स है, मेरी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, जो हमने क्लास में नोटिंग कर रखी है, जिन चीजों को अच्छे से याद कर रखा है, उसी फ्लो में पेशेंटली अगर आप चीजों को रिवाइज करोगे, ट्रस्ट मी आप डिजिटल ऑडिटिंग में भी फुल ऑन फुल स्कोर कर सकते हो। तो मेक श्योर जो भी डिजिटल ऑडिटिंग की चीजें हैं उनको लाइटली मत लेना, आपको 3 घंटे मिल रहे हैं, प्रॉपरली करके जाना। एटलीस्ट अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आपका टारगेट होना चाहिए कम से कम 60 टू 70% तो मैं स्कोर करूं। 100% तो बस की नहीं है, ठीक है, 60 मेरी खुद की बस की नहीं है, तो 60 टू 70% मेरी आपसे रिक्वेस्ट रहेगी, इतना तो कम से कम टारगेट रखना स्कोर करने का, ठीक है। I am not putting a lot of pressure on you, but trust me अगर आप इसको अच्छे से करके जाते हो तो बोनस मार्क्स ही हैं जो कलेक्ट हो सकते हैं। सर अगर अभी तक हमने डिजिटल ऑडिटिंग नहीं किया तो क्या करें? फिर मत करो। मैंने कहा ना, हाँ, अगर आप 85% भी क्वालिटी से करके जा रहे हो तो आपको क्वांटिटी पे फोकस करने की जरूरत नहीं है, प्रॉपरली 80 टू 85% अच्छे से करके जाओ, डोंट गेट इनटू फोमो, ठीक है, ठीक है सर। अब इसके बाद आपका डिनर हो जाएगा 8 टू 9 पीएम। सर ये तो दिन खत्म ही नहीं हो रहे, अरे तो बहुत टाइम है, अभी तो आप मजा आएगा। अब आपकी सेकंड रिवीजन शुरू हो जाती है। सेकंड रिवीजन उन टॉपिक्स की जो मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। सबसे पहले प्रोफेशनल एथिक्स, जो मैंने कहा था ना 18 टू 20 मार्क्स का आएगा, उस 18 टू 20 मार्क्स में से भी आप मान के चल सकते हो कम से कम 15 नंबर के तो यही चीजें आएंगी, क्लॉजेस, काउंसिल गाइडलाइंस और ईएसबी के डिसीजन। यानी आपने 2 घंटे निकाल के रात को ये करके अच्छे से सोना है ताकि नेक्स्ट डे जब एग्जाम हो you are able to recall it, ठीक है सर। फिर अगेन 7 घंटे की नींद है, कोई दिक्कत नहीं, अच्छे से सो ताकि अगला दिन एकदम अच्छा अच्छा जाए, आप एकदम प्यारे कामली कूल तरीके से एग्जाम्स को लिख पाए। Now sir good morning, it's the exam day, just make sure you have faith on your efforts, अपने एफर्ट्स पे पूरा भरोसा रखना। 7 टू 11 एम आपने ये स्टैंडर्ड्स रिवाइज करने हैं, ये कुछ स्टैंडर्ड्स हैं जो मैंने सेलेक्ट करे हैं, जो मुझे लगता है कि यार हाँ इनके काफी चांसेस है एग्जाम में आने के, और अगर आप इनको रिवाइज करके सीधा एग्जाम हॉल में जाओगे चांसेस आर वेरी हाई कि आप इन चीजों को रिकॉल करके फुल में से फुल स्कोर कर सको। Now take your shower and have a break of 11 to 11:30 AM, आधे घंटे का ब्रेक है, चुपचाप जल्दी से फटाफट रेडी हो जाना एग्जाम के लिए। मेक श्योर आप पूजा कर लो बिकॉज ईश्वर की ब्लेसिंग्स रहेंगी तो chances are again very high कि आपको एग्जाम में सारी चीजें याद आ जाएंगी। सो 11:30 टू 12:30 दो टॉपिक्स दे रहा हूं जो आपने अभी इस ब्रेक में पहले कवर किए थे, बट मुझे लगता है कवर करना काफी जरूरी है। पीएसयू audit और ग्रुप audit, इनको दोनों को अच्छे से करके चलना। लास्ट में बस एक बात ध्यान रखना सर, क्या आपको प्रेशर नहीं लेना है, ना प्रेशर किसी रैंक का, ना प्रेशर audit में एग्जेम्पशन का। बस एक बात ध्यान रखना सर, क्या पास होने के लिए सिर्फ 40 टू 50 ही चाहिए, पास होने के लिए सिर्फ 40 टू 50 ही चाहिए, उसके अलावा आपको कुछ नहीं चाहिए। तो with that comfort just make your giving your best, just make sure you are giving your best and God will take care of the rest, बाकी ईश्वर संभाल लेगा। So all the best, happy writing. मैं हमेशा से कहता था खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। अब मैं आपको बस एक ही बात बोलूंगा, खुशी से पेपर लिखेंगे, एकदम मजे से पेपर लिखेंगे, डेफिनेटली इस बार audit में एग्जेम्पशन स्कोर करेंगे। So wish you the best, लगे रहो, एक पॉजिटिविटी के साथ एग्जाम हॉल में जाना। इतना सोच लेना कि जितने भी आपने एफर्ट्स करे हैं, जो आपने वो क्लासेस अटेंड करी है, जो आपने वो क्वेश्चन बैंक की प्रैक्टिस करी है, everything that you have done, अपने ऊपर इतना भरोसा रखना मैं पास तो हो ही जाऊंगा, अपने ऊपर इतना भरोसा रखना मैं पास हो ही जाऊंगा। और मैं बताऊं ना, जब आपको खुद पे भरोसा होगा ना, Even the nature steps in to protect you, even the nature steps in to support you. फिर ऊपर वाला पक्का आपको पास करवाई देगा, ठीक है। सो ऑल द बेस्ट, लगे रहो and I am sure you will do well. Take care all.